हेलो दोस्तों मेरा नाम है कंदेश शर्मा और मैं आप सभी के लिए एक ट्रिक लेकर आया हूं जिसमें मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप केसी भी सोशल एप में बेना टैप किये सिर्फ अपनी आवाद से टैपिंग कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले हमें अपने मुबाइल के सेटिंग्स में जाना है यह हमारा सेटिंग है इसमें जाना है पहले हमें इसको प्रेस करते हैं उसके बाद हमने एडिशनल सेटिंग्स पर जाना है एडिशनल सेटिंग्स पर जाना है यह देखिए हमारा एडिशनल सेटिंग्स इसको प्रेस करना है उसके बाद से हमने लेंगविज एन इन्पुट पर जाना है यह देखिए यह उप्शन है इसको अन करना है उसके बाद से आपने नीचे जाना है यह देखिए current keyboard इसको press करना है आपके सामने option आजाएंगे इसमें हमने सिर्फ gboard gboard को ही select करना है देखिए मैंने gboard को select किया हुआ है कोई भी keyboard हो यहाँ पर आपने सिर्फ gboard को select करना है अगर gboard वहाँ पर ना हो तो choose keyboard में जाके आप gboard को select कर सकते हैं या on कर सकते हैं यहाँ पर option दिया हुआ है इसको आप gboard को on कर सकते हैं यहाँ पर देखिए नीचे नीचे का जो option है यह google voice typing gboard को select करने के बाद google voice typing को on करना मत भूले इसको option मांगेगा इसको ok दबा के इसको on कर दे उसके बाद से आपने नीशे सैटिंग्स में जाना है सैटिंग्स में जाने के बाद आपने यहां पर हिंदी को चूज करना है इप इंग्लीश इंडिया हैसको कुछ भी नहीं करना इसको ऐसे छोड़ दिना टेक्tså लगा के उसके बास से आपने जाना है हिंदि को चुश्व करना है यहां पE कि makes इतने सारे चाहें इसमें से हमने ये दीक हिंदी हमेरा उसको हमेश्य शूष कर दिया है कि सीव करना है इसको फिर बैक जाना है अब हमारा काम हो चुका है फ्रेंड्स अब हम किसी शोशल एप में जाकर चेक कर सकते हैं देखिए मैं वर्टसेप में अपने किसी भी फ्रेंड को फून करता हूं मेंसेज करता हूं सौरी कि देखिए अजीद भी यह को मैं मैंसेज करने वाला हूं तो यहां पर हमने जाना है और यहां पर हमने यह नीचे कैमरे के नीचे माइक बना हुए है इसको हम एक पर प्रेस करेंगे हेलो कैसे हुआ आप कि देखिए हमने सिर्फ बोला और यहां पर हिंदी में टाइप हो गया है इसको मैसेज कर सकते हैं अब हम फिर बैक जाते हैं देखिए फ्रेंट्स सेटिंग्स में जाने के बाद आपने एडिशनल सेटिंग्स में जाके इसको ओन करना है लेंग्विज एन इन्पुट पर जाना है करेंट कीबोड को सिर्फ जी बोर्ड ही रखिएगा यह देखिए जी बोर्ड हमने जी बोर्ड कर दिया है यहां पर फेस इमोजी कीबोर्ड था हमने सिर्फ इसको जी बोर्ड को ही ओन रखना है फिर बैक जाना ह अब हम किसी भी फ्रेंड को मैसेज करते हैं देखिए यह हरे वाले माइक के नीचे हरे वाले माइक के नीचे एक छोटा सा माइक बना हुआ है इसको हम आउन करते हैं हेलो भाई कैसे हुआ आप देखिए अब इंग्लिश में मैसेज आ चुका है अगर हमें हिंदी में करना है तो नीचे ये इंग्लिश लिखा हुआ है ये इसको हम यहां पे जाके हिंदी इंडिया को चूज कर सकते हैं यह देखी हमारे सामने हिंदी के कीबोर्ड आ चुके हैं अब हमने सिंपल सा वहरे वाले माइक के नीचे जो ब्लैक माइक बना हुए काले रंग का उसको ओन करना है है हेलो भाई कैसे हो आप कहां से हो देखिए फ्रेंट्स यह अपने आप टाइप हो चुका हुआ है तो ऐसे आप अपना टाइम बचा कर और किसी को भी जल्दी से जल्दी मैसेज कर सकते हैं अगर हमारी इंफोर्मीशन आपको अच्छे लगी तो प्लीज चैनल को लाइब सब्सक्राइब और कमेंट करना ना बोलें थैंक यू सो मुच में देर फ्रेंड्स गुड़नेश तो अल